नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सोनिया चेतन कानूनगो और आज मैं फिर से हाजिर हूं आपके सामने एक बेहतरीन टॉपिक के साथ में। और ये टॉपिक मैं शुरू करूं उससे पहले रिक्वेस्ट करना चाहूँगी हमेशा की तरह कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन लेते रहिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए। तो आज का टॉपिक शुरू करते हैं। टॉपिक ये है कि भाई हम आज भी उस समाज में रहते हैं जहाँ पर बहू को बेटी तो बोल दिया जाता है, लेकिन बेटी का दर्जा नहीं मिलता। आखिर ऐसा क्यों होता है? आप सोचेंगे कि हमेशा सदियों से यह रीत चली आ रही है, बहू बहू होती है, बेटी बेटी होती है, बट आज का जो वक्त है ना वो बिल्कुल बदल गया है। और जब शादी करके लेकर के आते हैं तो आपके ससुराल वालों का पहला शब्द होता है बहू नहीं बेटी लेकर जा रहे हैं। फिर भी मनमुटाव क्यों हो जाते हैं, क्यों लड़ाई झगड़े होते हैं, क्यों मन के तार नहीं मिलते और क्यों सिर्फ शब्दों तक बात रह जाती है। हम अक्सर बेटी और बहू में फ़र्क ना करने की बात करते हैं, लेकिन अधिकांश घरों में ऐसा नहीं हो पाता। जो फ़िक्र हमें अपनी बेटी की होती है, क्या वही फ़िक्र हमें अपनी बहू की होती है? सवाल कीजिएगा अपने आप से। बेटी की शादी को लेकर भी हम तरह तरह की चिंताएं करते हैं कि उसे अच्छा घर मिले, अच्छा ससुराल मिले, वो ससुराल में राज करे। वही बहू के लिए अगर यही बात सोची जाए तो हमारी अपेक्षाएं हो जाती हैं कि वो घर पे आए तो अपनी जिम्मेदारियां निभाए, संस्कारी हो, मुंह में जुबान ना हो। संस्कारी की परिभाषा हमारे लिए यही होती है कि घर के सारे काम काज आए, भले ही उसके माता पिता ने उसे कितनी ही डिग्रियां दिलवा रखी हों, लेकिन घर का काम काज आना बहुत ज़रूरी है। यह संस्कारों की परिभाषा है। और हमारे सारे आदेशों का पालन करें बिना सवाल किए, आर्ग्यूमेंट तो बिल्कुल ना करे। चलिए एक कहानी सुनाती हूँ। रीता वर्मा जी की बेटी की शादी 3 महीने पहले ही हुई थी और उसके फ़ौरन बाद उन्होंने अपने बेटे की शादी भी कर दी। एक दिन उनकी करीबी सहेली शीला जी उनके घर आईं तो उन्होंने पूछा, भाई रीता जी कैसी हो आप, और ये बताओ कि तुम्हारी बेटी ससुराल में कैसी है, ठीक से तो है ना? मेरी बेटी बहुत सुखी है शीला, ऊपर वाले की दुआ से उसे सच में बहुत अच्छा घर मिला है, उसे रानी बनाकर रखते हैं। उसकी सास तो इतनी अच्छी है कि हर काम में हाथ बटाती है। पति का क्या कहूँ, हमेशा साथ खड़ा रहता है, वो हाँ तो हाँ, वो ना तो ना। और तेरी बहू वो कैसी है? बहू मेरी बहुत संस्कारी है, जो काम बोलो वो चुपचाप कर देती है, कोई सवाल भी नहीं करती।
मैं तो बस सारा दिन भर आराम करती रहती हूँ। पर शीला, तेरी बेटी कैसी है? उसकी शादी को तो अभी 5 महीने ही हुए हैं। तो शीला भी कहती है, मत पूछ रीता, उसका नसीब इतना अच्छा नहीं है। उसकी सास उससे घर के सारे काम करवाती है, बाहर के भी करवाती है। तू खुद सोच, नई नई शादी हुई है, बच्चों का थोड़ा अपने हिसाब से जीने का मौका देना चाहिए ना, थोड़ी आज़ादी देनी चाहिए, काम में खुद थोड़ी मदद कर देनी चाहिए। आखिर बहू भी तो बेटी ही होती है। शीला जी थोड़ी देर में रीता जी के घर से चली तो गई, लेकिन उनकी बातें रीता जी के दिल में घर कर गई। उसके बाद उन्होंने अपनी बहू के प्रति रवैया ही बदल लिया और अब दोनों सास बहू एक साथ मिलकर माँ बेटी की तरह रहने लगी। ये एक कहानी है जिसे हम जैसा चाहे वैसा अंत दे सकते हैं, पर रियल लाइफ में शायद ऐसा नहीं हो पाता। लेकिन सभी रीता जैसी समझदार नहीं होती। अक्सर अपनी बहू को लेकर उनकी बहुत सारी अपेक्षाएं रहती हैं जो अनरियलिस्टिक होती हैं, सपनों की दुनिया में खोई रहती हैं वो लोग। जैसे भले ही बहू वर्किंग हो, लेकिन घरेलू काम की सारी जिम्मेदारी वो ही करेगी। बहू का फर्ज होता है कि वो सास ससुर और अपने पति की सारी बातें माने। संस्कारी बहू वही होती है जो ससुराल में सबका ख्याल रखे और सबको खुश रखे। एडजस्टमेंट शब्द तो उसकी रग रग में होना चाहिए, और अगर गलती से आर्ग्यूमेंट हो जाए तो चुपचाप माफ़ी मांग ले। घर और शादी बचाने की सारी जिम्मेदारी उसी की होनी चाहिए। सास ससुर और बच्चों से लेकर पति तक की सेहत की सबकी जिम्मेदारी का फर्ज उसे ही निभाना है। सेवा करना उसका फर्ज है भाई, पति को खुश रखना उसका फर्ज है। कभी कभार पति एक आध थप्पड़ भी लगा दे तो चुपचाप सह ले, क्या हुआ, घर में तो ये सब कुछ होता ही रहता है। बिना पूछे हर बात पर अपनी राय न झाड़ने लगे। पढ़ी लिखी है तो अपनी पॉकेट में रखे उस डिग्री को। घर वालों के बाहर वालों के ज़्यादा बोलना हंसना उसे ना आता हो। खाना बनाने में इतने एक्सपर्ट हो कि होटल का खाना पीछा रह जाए। ठीक इसी तरह अगर हम बात करें कि वो अपनी बेटियों के लिए क्या चाहते हैं भाई, तो रवैया देखिए कैसे बदलता है। बेटी के लिए तो भैया ऐसा घर चाहिए जहाँ पर मेंबर्स ज़्यादा नहीं होने चाहिए। बेटी को ससुराल में ज़्यादा काम ना करना पड़े, उसे ज़्यादा एडजस्ट ना करना पड़े, फूलों में पली है। पति और सास को भी उसके काम में हाथ बटाना चाहिए। आखिर ज़माना बदल रहा है। शादी के बाद भी बेटों की लाइफस्टाइल में ज़्यादा बदलाव नहीं होना चाहिए। ससुराल पर और पति की संपत्ति पर हमारी बेटी का पूरा हक होना चाहिए। अगर सास ससुर के साथ नहीं जमती तो अलग हो जाओ। कुल मिलाकर बात वही आ जाती है कि जिस तरह का आचरण हम बेटी की ससुराल वालों से चाहते हैं, बेटी के लिए चाहते हैं, बहू के लिए नहीं चाहते।
जो सीख और हिदायतें बेटी को हम देते हैं, क्या बहू के मायके वालों से ऐसी सीख की उम्मीद करते हैं? अगर दामाद और बेटी की सास से ये अपेक्षा करते हैं कि वो बेटी को न सिर्फ सम्मान दे बल्कि कामकाज में भी सहयोग करे, तो क्या यही बात हम अपने बेटे और खुद की बहू पर लागू नहीं करते? ऐसा नहीं है कि यह एक तरफा होता है। जहाँ सास अपनी बहू को बेटी नहीं मान पाती, तो वहीं अक्सर बहू भी उन्हें माँ का दर्जा कहाँ दे पाती हैं। बहू से जो अपेक्षाएं हैं, अपनी बेटी को भी उसी तरह से सीख दें कि वो भी ससुराल में सुख शांति से थोड़ा सा एडजस्ट तो कर ले। दरअसल मान सम्मान दोनों तरफ से होना चाहिए। परिवार की शांति उसी पर डिपेंड करती है। इसी तरह एडजस्टमेंट में भी दोनों की तरफदारी होनी बहुत ज़रूरी है। शादी के बाद ज़िंदगी और जिम्मेदारियां बदल जाती हैं। इसी सोच के साथ बच्चों की शादी करें कि भाई उन्हें भी एडजस्टमेंट करना है, आने वाली ही नहीं करेगी। शादी का मतलब ससुराल में राज करना, रानी बनकर रहना या फिर बेचारी बनकर रहना नहीं होता। यह सहयोग का मामला है, आराम का मामला है। संस्कारी होने की परिभाषा पर भी गौर करें, थोड़ा सा वक्त के साथ चेंज कर लें। सबकी अलग क्वालिटी होती है भाई, कोई पढ़ना चाहती है, कोई लिखना चाहती है, कोई फैशन डिज़ाइनिंग करना चाहती है, किसी को कुकिंग का शौक़ है, कोई ब्लॉगिंग करना चाहती है, कोई कुछ करना चाहता है। हर इंसान आपकी परीक्षाओं पर खरा नहीं उतर सकता। इसी तरह कोई घर के काम की बजाय बाहर ऑफिस के काम में बेहतरीन होता है, तो इतनी ज़्यादा उम्मीदें ना रखें। हर इंसान अलग होता है और उसकी खूबियाँ भी अलग होती हैं। इसी तरह हम किसी में कमजोरियाँ ना ढूंढें, खूबियों पर ध्यान दें, कमियों को नज़रअंदाज करें, क्योंकि यही होता है फॉर्मूला एक सुखी फैमिली का, जहाँ पर घर के चार सदस्य एक दूसरे के साथ एडजस्टमेंट करके रहते हैं। सिर्फ एक इंसान के कंधे पर बंदूक रखकर चलाया नहीं जाता। I hope कि आपको मेरा ये टॉपिक अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ मुझे कमेंट में बताइए कि आप क्या सोचते हैं इस वीडियो को लेकर, आपकी क्या राय है। Thank you.